हेलो गुड इवनिंग फ्रेंड्स, आप लोग कैसे हैं? आई होप आप सभी लोग बहुत अच्छे से होंगे। आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है आप ही के यूट्यूब चैनल में। मेरे सभी मित्र मस्त और स्वस्थ होंगे, इसी उम्मीद और आशा के साथ में आज की वीडियो की शुरुआत कर रही हूँ फ्रेंड्स। फ्रेंड्स अभी देखिए गर्मियाँ बहुत अधिक हो चुकी हैं, चवालीस पैंतालीस डिग्री हो गया है तापमान और इस समय जो है आपके घरों में जो है बहुत सारी मात्रा में जो है पानी की बोतल, कोल्ड ड्रिंक की बोतल, माजा की बोतल, ऐसी ढेरों बोतलें आपके घर में ज़रूर आ रही होंगी। अगर आ रही हैं दोस्तों तो आप जो है उनको बिल्कुल भी कूड़े कचरे में मत फेंकिए, आप उनमें आराम से पौधे लगा सकते हैं दोस्तों। एक एक बोतल जो होती है बहुत कीमती होती है और एक एक बोतल में जब आप देखते हैं कि आपको हरियाली देखने को मिलती है, पौधे बहुत अच्छे से ग्रो में करते हैं तो बहुत खुशी होती है दोस्तों। तो आप इस गर्मियों में जो है बिल्कुल भी इस तरीके की बोतलों को मत फेंकिएगा, चाहे वो कोला की बोतल हो, माजा की बोतल हो या पानी की बिसलेरी की बोतल हो, आप सभी तरीके की बोतलों का यूज़ कर सकते हैं, आप उनमें प्लांट ग्रोथ कर सकते हैं। कुछ मेरे मित्र होंगे जो कि wastematerial gardening करते हैं और कुछ मेरे मित्र होंगे जो कि wastematerial gardening करना चाहते हैं। अगर जो मेरे मित्र wastematerial gardening करना चाहते हैं उनके लिए ये वीडियो बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होने वाली है, तो प्लीज़ वीडियो में बने रहिएगा लास्ट तक और वीडियो को पूरा देखिएगा, तभी आपको समझ में आएगा कि wastematerial को आप किस तरीके से यूज़ कर सकते हैं और आप उनमें कौन-कौन से पौधे लगा सकते हैं। तो दोस्तों अभी गर्मियों में बहुत अधिक हमारे घर में आइसक्रीम के डिब्बे भी बहुत आते हैं, कोल्ड ड्रिंक के डिब्बे भी बहुत आते हैं, यानी सॉरी कोल्डड्रिंक की बोतलें बहुत अधिक आती हैं। तो आप किसी भी चीज़ को बिल्कुल मत फेंकिए, सबका यूज़ आप कर सकते हैं, सभी में आप पौधे लगा सकते हैं। तो चलिए देख लेते हैं कौन-कौन सी ऐसी बोतलें हैं दोस्तों और क्या wastematerial की चीज़ें हैं जिनमें मैंने पौधे लगाए हुए हैं। तो सबसे पहले मैं आपको दिखा देती हूँ अपने गार्डन की ये बहुत सारी बोतलें हैं वैसे तो मेरे गार्डन में, लेकिन मैं आपको अभी दिखा रही हूँ। ये देखिए, ये कोल्डड्रिंक की या माजा की मुझे नहीं है कि पता, ये वाली बॉटल, ये पानी की बॉटल है, बिसलेरी वाली है, ये भी पानी की बॉटल है, बिसलेरी वाली है, ये कोला की बोतल है और कोला की बोतल में लगाया हुआ है मैंने नाग चंपा का प्लांट। आप प्लांट की ग्रोथ देखिए दोस्तों, कितना हेल्दी मेरा ये प्लांट बना हुआ है। तो अगर आप इस तरीके की बोतलों का यूज़ करते हैं तो इन बोतलों में पौधे लगाने के एक तो बहुत सारे बेनिफिट हैं दोस्तों। और मैं अपनी हर वीडियो में ही आप लोगों से जो है इन बोतलों का जिक्र करती रहती हूँ और मैं बताती रहती हूँ कि इन बोतलों में पौधे लगाने के कितने सारे फ़ायदे हैं। दोस्तों एक तो इनमें मिट्टी बहुत ही कम मात्रा में आती है, इन्हें रखने की भी हमारे को कोई समस्या नहीं होती है। कईयों बार हमारे पास इतना स्पेस नहीं होता है कि हम बड़े-बड़े पॉट को कहाँ पर रखें, लेकिन इस तरीके की अगर छोटी-छोटी बोतलें होती हैं तो इनको रखने की हमारी कोई समस्या नहीं होती है। दूसरा होता है मिट्टी। तो दोस्तों इन तरीके की बोतलों का यूज़ करने से मिट्टी की खपत जो है बहुत कम होती है। तो देखिए ये दो लीटर की बॉटल है, कोला या माजा की बॉटल है। आप इसमें देखिए मेरा कटिंग का लगा हुआ प्लांट है, देखिए नाग चंपा का प्लांट है। आप प्लांट की ग्रोथ देख सकते हैं दोस्तों, ये दो लीटर की बॉटल है। आप देखिए कितना घना मेरा ये प्लांट है, ये देखिए।
तो दोस्तों ऐसा आप बिल्कुल मत सोचिएगा कि बोतलों में जो है पौधे ग्रो नहीं करते हैं या उनमें फ्लावरिंग नहीं आती है या आपको ग्रीनरी नहीं देखने में मिलती है। आपको सब कुछ इसमें देखने को मिलता है, ग्रीनरी भी देखने को मिलती है, फूल भी आते हैं, हरियाली भी देखने को मिलती है। तो आप बिल्कुल भी इनको कूड़े कचरे में मत फेंकिए। देखिए कितना बड़ा मेरा प्लांट हो चुका है और ये कटिंग का लगाया हुआ मेरा प्लांट है और मैं आपको दिखाती हूँ इसके फ्लावर। ये देखिए, ये देखिए फ्रेंड्स, ये इसके फ्लावर हैं। देखिए कितने खूबसूरत लग रहे हैं, ये गुच्छों में इसमें फ्लावर आए हैं दो लीटर की बॉटल में। तो और कितना विशाल मेरा प्लांट है ये देखिए आप, देखिए। तो इस तरीके से आप जो है इस तरीके की दो लीटर की बॉटल को बिल्कुल भी मत फेंकिएगा दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, ये है स्पाइडर प्लांट और ये भी लगा हुआ है आइसक्रीम के डिब्बे में। ये देखिए, ये आइसक्रीम का डिब्बा है दोस्तों, ये देखिए, और इसमें लगा है स्पाइडर प्लांट। अभी थोड़ी गर्मी है दोस्तों, गर्मी के कारण जो है इसकी कंडीशन कुछ इस तरीके की हो गई है। डायरेक्ट धूप इसको मिलती है और इसलिए प्लांट थोड़ा इस तरीके से हो गया है, छाँव में रखना है मुझे। और देखिए कितनी खूबसूरती के साथ ये आइसक्रीम के डिब्बे में ग्रो कर रहा है दोस्तों। ये देखिए इसमें कितने सारे ये रनर निकल रहे हैं। इन रनर को आप अलग कर देंगे तो आपके न्यू पौधे भी तैयार हो जाएंगे। ये एक ऐसा पौधा है, अगर आप इसे अपने गार्डन में लगा लेंगे तो ये आपके गार्डन से नहीं जाएगा और आपके पास जो है इसके हज़ारों प्लांट जो है तैयार हो जाएंगे। ये आइसक्रीम का डिब्बा है। और एक और मैं आपको अपना आइसक्रीम का डिब्बा दिखाऊं, ये देखिए, ये भी आइसक्रीम का डिब्बा है और इसमें लगा हुआ है ये क्लांचो का प्लांट। देखिए कितनी खूबसूरती के साथ जो है क्लांचो का प्लांट ग्रो कर रहा है इस आइसक्रीम के डिब्बे में। ये सर्दियों का पौधा है, सर्दियों में बहुत अच्छी फ्लावरिंग देता है। कटिंग से ये प्लांट बहुत ही ईजीली लग जाता है, ये कटिंग का ही प्लांट है। तो इस तरीके से आप आइसक्रीम के डिब्बे भी बिल्कुल मत फेंकिएगा। अभी गर्मियों में बहुत सारी मात्रा में आने वाला है ये आइसक्रीम का डिब्बा आपके घरों में, क्योंकि बच्चे बहुत अधिक आइसक्रीम खाते हैं। तो आइसक्रीम के डिब्बे में का भी यूज़ आप कर सकते हैं, इनको मत फेंकिएगा। ये देखिए, ये एक और दो लीटर की बॉटल है, इसमें अभी मैंने कुछ समय पहले ही कटिंग लगाई है और नागचंपा की, और नागचंपा की कटिंग लगाई है मैंने, और जो कि लग रहा है सक्सेसफुल हो चुकी है। मैं बहुत सारी कटिंग इनकी लगाती रहती हूँ और लोगों को देती भी रहती हूँ। आप यहाँ से देख सकते हैं इसमें न्यू न्यू इसका यहाँ से फुटाव आना शुरू हो गया है। ये देखिए, एक यहाँ पर आ रहा है, एक यहाँ पर आ रहा है। ये देखिए, ये देखिए, दो फुटाव इसमें आ रहे हैं। एक मैंने ऑलरेडी पहले से लगाया हुआ है, ये नागचंपा का प्लांट है। ये देखिए, तो एक पौधा मैंने और लगा लिया है दो लीटर की बॉटल में, क्योंकि मैं इस बार देखना चाहती थी कि दो लीटर की बॉटल में फ्लावर देखने को मिलेंगे या नहीं मिलेंगे नागचंपा के। तो रिजल्ट मुझे अच्छा मिला, तो ये दूसरा पौधा भी मैंने एक और लगा लिया है कटिंग से नागचंपा का प्लांट। और ये देखिए फ्रेंड्स, ये भी एक और बॉटल है दो लीटर की, और इसमें भी देखिए ये चंपा की ही कटिंग लगाई है, ये मेरे मित्र ने मुझे दी थी। तो इसका भी रिजल्ट बहुत अच्छा है, आप देख सकते हैं। ये नीचे आप ऊपर से देखिए, ये इसमें ग्रोथ जो है इसकी स्टार्ट हो गई है। ये देखिए पूरा हरा हरा हो रहा है। तो ये भी प्लांट मेरा कटिंग से चल पड़ा है और दो लीटर की बॉटल में मैंने इसको लगाया हुआ है। इसको मैं बड़े पॉट में लगा दूंगी। और ये देखिए, ये मैं अपनी हर वीडियो में आप लोगों से शेयर करती ही रहती हूँ। और दो लीटर की बॉटल में मेरा कनेर का प्लांट, आप देखिए कटिंग से लगा हुआ प्लांट है, कितना हेल्दी है, ये देख सकते हैं।
ये देखिए, इतना घना, इतना अच्छा विशाल प्लांट बना हुआ है दो लीटर की बॉटल में। तो अगर इस तरीके की बॉटलें आपके घर में इस गर्मियों में आ रही हैं तो बिल्कुल मत फेंकिए, सबका यूज़ आप अपने टेरेस गार्डन में करिए और आप planter के रूप में भी इनका यूज़ कर सकते हैं। इनमें प्लांट लगाने के बहुत सारे फ़ायदे, एक तो चारों तरफ हरियाली देखने को मिलती है, बिल्कुल फ्री के पड़ते हैं, एक भी रुपया एक भी पैसा हमारा खर्च नहीं होता है। कूड़े कचरे में फेंकने की बजाय अगर इनमें हम पौधे लगाएं तो बहुत ही खुशी मिलती है, चारों तरफ हरियाली देखने को मिलती है, फ्लावर देखने को मिलती है और ग्रीनरी देखने को मिलती है। और मिट्टी इसमें ना के बराबर आती है। जब हम गार्डनिंग करते हैं तो हमारी दो सबसे बड़ी समस्या होती है, एक होती है मिट्टी की, दूसरा होता है कंटेनर की। तो मिट्टी बहुत कम मात्रा में आती है, कंटेनर बोतल का यूज़ कर लेते हैं हम, और बिल्कुल फ्री के, कोई पैसा नहीं खर्च करना पड़ता है हमारे को। बहुत सारे मेरे मित्र ऐसे होंगे जो गार्डनिंग करना चाहते हैं लेकिन जो है पैसा भी खर्च नहीं करना चाहते। जैसे मैं हूँ, मैं भी गार्डनिंग करना चाहती हूँ लेकिन पैसा खर्च नहीं करना चाहती हूँ। तो इसी तरीके से फिर इन बेकार की चीज़ों का यूज़ करती हूँ अपने गार्डन में और चारों तरफ हरियाली देखती हूँ, फ्लावर देखती हूँ, बहुत ही खुशी लगती है मुझे। तो इस गर्मियों में 45 डिग्री का हो गया है तापमान, तो बहुत सारी मेरे मित्र होंगे जो कि इन बोतलों को कूड़े कचरे में फेंक देते हैं। I hope आज की वीडियो देखने के बाद जो है वो इन बोतलों को कूड़े कचरे में नहीं फेंकेंगे और उनका ज़्यादा से ज़्यादा उपयोग करेंगे अपनी गार्डनिंग में। और बोतलें जो हैं आराम से चार से पाँच साल चलती हैं, इनको कुछ भी नहीं होता है। ये बिल्कुल खुले आसमान के नीचे मैंने रखी हुई हैं, ना ही मेरे पास कोई नेट है, ना ही मेरे पास कोई शेड है, बस खुले आसमान और तेज़ धूप में 45 डिग्री की धूप में ये मेरी बोतलें छत पर रखी हुई हैं और सब में पौधे लगे हुए हैं और मुझे ग्रीनरी भी दे रहे हैं और फ्लावरिंग भी दे रहे हैं। और नीचे ड्रेनेज अच्छे से बना दीजिएगा, कम से कम पाँच से छः होल बना दीजिएगा। और बीच बीच में आप जो है कोई भी लिक्विड फर्टिलाइज़र इनको दे सकते हैं, वो भी आपके घर में ही मिल जाएगा। जैसे केले के छिलके हों, सब्जियों के छिलके हों, उन्हें आप तीन से चार दिन के लिए पानी में भिगाकर बीच बीच में आप उसका फर्टिलाइज़र अपने प्लांट्स में दे सकते हैं, वो भी फ्री का होता है। तो I hope friends आज की वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी, बहुत ही इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। दो लीटर के ऊपर मैंने बहुत सारी वीडियो अपने चैनल पे अपलोड की हुई हैं, आप जो है देख सकते हैं। मैं ज़्यादातर वीडियो जो है अपनी wastematerial के ऊपर ही डालती हूँ। मेरे चैनल का नाम ही maya wastematerial and creative garden है। तो बाय दोस्तों, फिर मिलूंगी एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। Happy gardening, thank you.